नमस्कार, मैं हूं रमेश हांडा। आप देख रहे हैं Punjab Kesari टीवी और समय हो चला है ट्राई सिटी अपडेट का। सबसे पहले खास खबरों पर एक नजर। मोहाली में कार सवारों पर फायरिंग कर ले उड़े कार, गैंगवार की शंका। पेट्रोलियम पदार्थों की आयात पर निर्भरता चिंता का विषय, राज्यपाल पुरोहित ने कहा पेट्रोलियम संरक्षण ही है उपाय। और पक्षियों को पानी और भोजन देने में अब समय ही नहीं बचा, लोगों के पास लुप्त हो रही कई प्रजातियां। पर्यावरण विभाग की अपील, पक्षियों को बचाओ। और अब खबरें विस्तार से। मोहाली के फेस 5 की मार्केट में अपने परिवार के साथ खाना खाने आए रोपड़ के रहने वाले एक व्यक्ति पर कुछ लोगों ने फायरिंग कर दी। फायरिंग के बाद व्यक्ति उनकी कार लेकर फरार हो गए। फायरिंग में रोपड़ से आए उक्त व्यक्ति की हालत नाजुक होने के कारण उसे चीमा अस्पताल से पीजीआई रेफर कर दिया गया है। बताया जा रहा है कि एक अन्य व्यक्तियों को भी गोली लगी है जिसकी हालत चिंताजनक है, लेकिन यह पता नहीं चल सका कि उसे किस अस्पताल में भर्ती करवाया गया है। घटना की सूचना मिलते ही मौके पर एसएसपी विवेकशील सोनी और कई थानों की पुलिस भी पहुंच चुकी थी। सीसीटीवी कैमरों की फुटेज भी पुलिस ने कब्जे में लेकर जांच शुरू कर दी है। आपको बता दें कि i20 car जो उड़ाई गई थी उसे शाही माजरा से पुलिस ने बरामद कर लिया है। जिस व्यक्ति को गोलियां लगी हैं और पीजीआई में इलाजरत है उसका नाम हरविंदर सिंह बताया जा रहा है, जो कि अपनी पत्नी और बच्चों के साथ यहां आया हुआ था। पुलिस को शंका है कि यह गैंगवार के कारण फायरिंग हुई है। पेट्रोलियम उत्पादों का उचित और सही उपयोग ही समय की मांग है, यह कहना है पंजाब के राज्यपाल और चंडीगढ़ के प्रशासक का। 20 दिन जारी रहने वाला पेट्रोलियम संरक्षण अभियान सक्षम 2022 के शुरुआत के मौके पर राज्यपाल अपने अभिभाषण में यह बात कह रहे थे। माननीय राज्यपाल ने पेट्रोलियम उत्पादों के विवेकपूर्ण उपयोग की आवश्यकता के बारे में आम जनता और कीमती पेट्रोलियम उत्पादों के अंतिम उपयोगकर्ताओं के बीच जागरूकता पैदा करने की तेल उद्योग को पहल करने की सराहना भी की है। बनवारी लाल पुरोहित ने कहा कि आज जरूरत है तेल और पेट्रोलियम पदार्थों के संरक्षण की। उन्होंने कहा कि आयात पर निर्भरता वाकई चिंता का विषय है और इस चिंता को तभी दूर किया जा सकता है जब लोग पेट्रोलियम पदार्थों का संरक्षण करेंगे और उनके उपयोग करते हुए उन्हें सोचना होगा कि भविष्य क्या होगा।
आज 11 अप्रैल को संरक्षण क्षमता महोत्सव 2022, जिसको कि हम शॉर्ट में सक्षम कहते हैं, का उद्घाटन महामहिम राज्यपाल पंजाब एवं एडमिनिस्ट्रेटर यूटी द्वारा किया गया।
पेट्रोलियम एवं नेचुरल गैस मंत्रालय के अंतर्गत आने वाली सभी public sector oil companies PCRA के साथ मिलकर प्रतिवर्ष इस सक्षम महोत्सव का, सक्षम प्रोग्राम का ऑर्गेनाइज करते हैं, जिसका मुख्य उद्देश्य जनता को, आम जनता ये मैसेज पहुंचाना है कि इन पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स बहुत लिमिटेड अवेलेबिलिटी है, हमारा इंपोर्ट पे बहुत डिपेंडेंस है और इनका हमें बहुत ही ऑप्टिमल तरीके से यूज़ करना चाहिए। साथ ही आज का जो रिक्वायरमेंट है, हमें नए ऊर्जा स्रोत और जिसको हम नॉन कन्वेंशनल एनर्जी रिसोर्सेज कहते हैं, like solar, hydro, nuclear, hydrogen, biofuels, इन सब का उपयोग ज़्यादा से ज़्यादा करना चाहिए, जिससे कि हमारी जो इम्पोर्ट डिपेंडेंस है वो कम हो और एनवायरनमेंट को हम एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन कर सकें।
गर्मियां बढ़ती जा रही हैं। लोग तो गर्मी से बचने के लिए एयर कंडीशन का इस्तेमाल कर लेते हैं, बंद कमरों में रहकर गर्मी सहन कर लेते हैं, लेकिन आज़ाद पंछियों को गर्मी से बचाने के लिए लोग अब उपाय करना बंद कर चुके हैं। पहले पहल यह रिवाज हुआ करता था कि घर के बाहर मिट्टी के बर्तन में पक्षियों के लिए पानी रखा जाता था, रोटी के बचे हुए टुकड़े डाले जाते थे। वही वजह थी कि पर्यावरण खुशहाल था और पक्षियों की प्रजातियां भी जीवित थी। लेकिन धीरे धीरे लोगों का जीवन शैली में परिवर्तन हो गया, समय नहीं रहा, जिस कारण अब मिट्टी के बर्तन और लोगों का भोजन डालना बंद हो गया है। यही वजह है कि पक्षियों की कई प्रजातियां लुप्त होने की कगार पर हैं। ना तो अब तीतर दिखते हैं, ना ही बटेर दिखते हैं और ना ही कौए। कहाँ गए ये कौए, चिड़ियां और बटेर? लोगों को इसका सवाल ही आता है, लेकिन जवाब किसी के पास नहीं है। इसी सिलसिले में पर्यावरण विभाग के निदेशक देवेंद्र दलाई से हमने खास बातचीत की। देवेंद्र दलाई ने भी माना कि वाकई में लोग उस रीति रिवाज को अब भूल चुके हैं। पक्षियों को बचाना लोगों का फर्ज है, इन्हें बचाएं। अपने घर के बाहर मिट्टी के बर्तन में पक्षियों के लिए पानी रखें और उनके खाने के लिए रोटी के टुकड़े जरूर डालें, तभी बच सकती हैं लुप्त होती पक्षियों की प्रजातियां और पर्यावरण को भी बचाया जा सकता है।
देखिए, ये सारे बच्चे स्कूल्स में पढ़ते हैं environment education, balance of nature. Balance of nature क्या है कि जो हमारा एंटायर इकोसिस्टम है, पूरा पर्यावरण है, एंटायर इकोसिस्टम है, वहाँ पे सबका रोल है। प्लांट का अपना रोल है, हर्बीवर जो प्लांट को खा के ज़िंदा रहते हैं उनका अलग रोल है, उनको खाने वाला जो जानवर है उनका भी ये सिस्टम में रहना बहुत ज़रूरी है। तो ये जो एक फूड चेन है जिसको बैलेंस ऑफ नेचर, हम कोई भी एक लेयर में अगर डिस्टर्बेंस करेंगे तो एंटायर थिंग जो पिरामिड जैसे है वो पूरा क्रम्बल कर जाएगा, पूरा टूट जाएगा। तो इंसान अगर अपने आप को बहुत प्रभावशाली हो या तो शक्तिशाली समझ रहा है, ये मुझे लगता है ये हमारी जो है ना समझ हो, ये जो है हमारी क्या अज्ञानता है, हमारी अज्ञानता है। इसीलिए हमको अगर खुश रहना है, हमारे ये धरती के ऊपर अगर हमको अच्छा से जीना है, तो हमारा चारों तरफ का जो एनवायरनमेंट वो भी बिल्कुल बैलेंस होकर रहना चाहिए। एक छोटा सा एग्जांपल देता हूँ बर्ड्स के बारे में। जैसे आपने बताया कि बर्ड्स जो है they are very good pollinators. अगर हम जो है एक पौधा खुद लगाते हैं, बर्ड्स जो है बरसों से, हज़ार बरसों से बर्ड जो है फ्रूट खाता है। फ्रूट खाने के बाद उसका ड्रॉपिंग से सीड एक जगह से दूसरी जगह जाती है और वहाँ से अपने आप ही रिजनरेशन होता है। ये एक छोटा सा एग्जाम्पल दिया। अगर कुछ एक बर्ड्स ऐसे धीरे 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 एलिमिनेट हो जाएंगे, एक दिन पता चलेगा कि उनका जो है पर्यावरण के लिए क्या रोल रिस्पॉन्सिबिलिटी था, और वो गैप जो हो गया है वो गैप हम कभी नहीं भर सकते हैं। तो एक एक छोटा कंट्रीब्यूशन हम अपने लेवल में कर सकते हैं। बहुत बड़ी बात करने की ज़रूरत नहीं, बहुत बड़ा कदम लेने की ज़रूरत नहीं। छोटा छोटा स्टेप अगर हम लेंगे उसमें सभी एनिमल, सभी जानवर, सभी बर्ड्स जो है वो अपने अपनी जगह में खुश रहेंगे। जैसे हम घर के पीछे थोड़ी सी जगह है, वहाँ पे एक छोटा सा कटोरी में थोड़ा पानी रखें, मिट्टी का बर्तन में, नहीं तो गर्म हो जाता है पानी। मिट्टी का बर्तन में थोड़ा सा पानी रखें और हम खाना खाते हैं, थोड़ा सा ग्रेन्स उनके लिए भी रखें। तो ये जो गर्मी की सीज़न है, गर्मी की सीज़न में ये लोग भी ज़िंदा रहेंगे और ये ज़िंदा रहने से हम ज़िंदा रहेंगे। बिल्कुल सीधा सीधा रिलेशन है। If they survive we survive too. तो आपने एग्जैक्ट एग्जाम्पल शायद आपको नहीं ध्यान होगा, तो हम ही लोग ये प्रोफेशन में हमको पता है हाउस स्पैरो। हाउस स्पैरो जो है आजकल बिल्कुल नहीं दिखते हैं। और बारबेट एक बर्ड है, वो पहले से ज़्यादा दिखता है। ये जो है this is called disturbance in the balance of nature. तो अगर हमको अगर देखना है कि सारे जानवर, सारे एनिमल, सारे बर्ड्स अगर अपने अपने जगह में ठीक रहें, तो उसके लिए हमारा भी क्या कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है, तो उसको हमको करना चाहिए। जैसे आपने बताया कि चाहे वो इनऑर्गेनिक फर्टिलाइज़र यूज़ हो और उसका ओवरडोज हो, या तो कोई टॉक्सिक चीज़ हम यूज़ कर रहे हैं। जैसे फॉर एग्जांपल वल्चर एक बर्ड है जो अगर आपका गाय भैंस वगैरह का डेथ हो जाता था, आप लेके कहीं पे डंप यार्ड में डंप करते थे, तो उनको खा के वो ज़िंदा रहते थे। और उनको जैसे एक मेडिसिन वो यूज़ किया जाता है वेटनरी में, तो वो मेडिसिन के वजह से देखा गया कि उनका पॉपुलेशन, वल्चर का पॉपुलेशन भी काफ़ी कम होता रहा है। एंड अकॉर्डिंगली फिर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से वो मेडिसिन को बैन भी किया गया है। तो ऐसे छोटा छोटा चीज़ें हमको अपना जो है रोज़ का ज़िंदगी में हमको इसको एनालिसिस करना पड़ेगा। हमारा काम के वजह से, हमारा एक्टिविटीज़ के वजह से उसका पर्यावरण के ऊपर क्या असर है, तो उसको हम सुधारना चाहिए बिल्कुल। क्योंकि एक बैलेंस ऑफ नेचर मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ, बैलेंस ऑफ नेचर है, इकोसिस्टम का जस्ट एक पार्ट है ह्यूमन बीइंग। ह्यूमन बीइंग सब कुछ नहीं है, एक पार्ट है। और सभी लोग अगर बैलेंस मेंटेन करके रहेंगे, जैसे फॉर एग्जांपल मैं बोल रहा हूँ कि अगर पेड़ मतलब जो है जंगली जानवर जैसे डियर, हिरण का नंबर अगर ज़्यादा हो गया डेफिनेटली वो वेजिटेशन को ख़त्म कर देंगे। या तो हिरण का नंबर अगर कम हो गया तो सीधा सीधा असर है कि उसको खा के ज़िंदा रहने वाले टाइगर पॉपुलेशन हो गया तो लेपर्ड पॉपुलेशन हो गया, वो भी कम हो जाएगा। इसलिए हर एक का नंबर, हर एक का स्थान जो है इकोसिस्टम में बड़ा फिक्स है, उसको हम अगर डिस्टर्ब करने के लिए कोशिश करेंगे तो एंटायर सिस्टम ही डिस्टर्ब हो जाएगा, और अगर एंटायर सिस्टम डिस्टर्ब हुआ तो उसमें फर्स्ट अफेक्ट होगा ह्यूमन बीइंग।
पेट्रोल, डीजल, सरसों के तेल की कीमतें आसमान छूती जा रही हैं, लेकिन अब नींबू के भाव भी आसमान को छू रहे हैं, जिसने लोगों की जेबें निचोड़ कर रख दी हैं। जी हां, हालात ये हो चुके हैं कि एक नींबू की कीमत 12 से 15 रुपए बैठ रही है। 300 से 350 रुपए किलो नींबू मंडी में बिक रहा है, जबकि लोगों के घर तक पहुंचने पर इसकी कीमत 4 से 450 रुपए प्रति किलो हो रही है, यानी कि 100 रुपए के एक पाव नींबू और चढ़ते हैं सिर्फ 6। जी हां, नींबू के ये दाम क्यों बढ़े और इसकी मुख्य वजह क्या है, ये जानने का प्रयास किया हमने मंडी का दौरा कर। क्या कहा मंडी के व्यापारियों ने, आए सुनते हैं।
देश भर में पेट्रोल, डीजल, सरसों के तेल जैसी जरूरी चीजों के बाद अब नींबू के दाम भी आम आदमी को निचोड़ने लगे हैं। चंडीगढ़ में आजकल नींबू के भाव सेब और अनार से भी ज्यादा है। मंडियों में ही नींबू 320 रुपए से लेकर 350 रुपए किलो तक बिक रहा है। आखिरकार ये नींबू इतना महंगा क्यों बिक रहा है? नींबू के दामों में बेतहाशा बढ़ोतरी के पीछे क्या कारण है, ये आप सब्जी विक्रेताओं से सुनिए।
अरे बजट तो सारा ही हिल जाता है, कुछ समझ ही नहीं आता क्या लें क्या ना लें।
तो घर चलाना कितना मुश्किल हुआ हुआ है आज?
बहुत ज़्यादा मुश्किल है घर चलाना तो। आदमी सोचता है कि क्या ले क्या ले, कहाँ से कटौती हो सकती है वहाँ से कर ले।
ਬਹੁਤ ਫਰਕ ਪੈ ਰਿਹਾ ਭਾਈ, ਸਾਡੀ ਤਾਂ ਬਜਟ ਤੇ ਵੀ ਇੰਨਾ ਫਰਕ ਪੈ ਗਿਆ। ਮੰਡੀ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ, ਮੰਡੀ 'ਚ ਵੀ ਗਲੀ ਤੋਂ ਵੀ ਵੱਧ ਰੇਟ ਹੋਏ ਪਏ ਆ। ਗਲੀ ਵਾਲਾ ਕੋਈ ਥੋੜਾ ਬਹੁਤਾ ਖਰਾਬ ਹੋ ਜਾਏ, ਢਿੱਲਾ ਵੇਲਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ, ਫਿਰ ਵੀ ਥੋੜਾ ਬਹੁਤਾ। ਇੱਥੇ ਤਾਂ ਉਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸਸਤਾ, ਇੱਥੇ ਤਾਂ ਉਹ ਵੀ ਮਹਿੰਗਾ ਹੈ। 50 ਰੁਪਏ ਤੋਂ ਘੱਟ ਤਾਂ ਗੱਲੇ ਨਿੰਬੂ ਮਿਲ ਰਹੇ ਹੈ।
ਤੇ ਘਰ ਦੇ ਬਜਟ ਤੇ ਕਿੰਨਾ ਫਰਕ?
ਬਹੁਤ ਅਸਰ ਪੈਂਦਾ ਜੀ, ਹਰੇਕ ਚੀਜ਼ ਹੀ ਮਹਿੰਗੀ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਸਬਜ਼ੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਹੀ ਮਹਿੰਗੀਆਂ ਹੈ। ਘੀਆ ਤੱਕ 40 ਰੁਪਏ ਕਿਲੋ ਮਿਲ ਰਹੀ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ 10 ਰੁਪਏ 20 ਰੁਪਏ ਮਿਲਦੀ ਸੀਗੀ, 40 ਰੁਪਏ ਘੀਆ ਹੋ ਗਈ ਹੈ। ਹਰ ਚੀਜ਼ ਤੇ ਮਹਿੰਗਾਈ ਇੰਨੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਇਹ ਮਹਿੰਗਾਈ ਕਦੋਂ ਜਾਏਗੀ ਕਿ ਇਹ ਨਹੀਂ ਜਾਏਗੀ।
तो सुना आपने, नींबू के दाम बढ़ने के पीछे पेट्रोल डीजल का महंगा होना सबसे बड़ा कारण बताया जा रहा है।
खैर, ये तो बात हुई सिर्फ नींबू की, लेकिन इन दिनों नींबू ही नहीं बल्कि बाकी सब्जियां भी बहुत महंगी हो गई हैं, क्योंकि पेट्रोल डीजल के दाम जिस तरह से बढ़ रहे हैं इसका असर सब्जियों पर भी पड़ रहा है। मंडी में सब्जियां लेने पहुंचे लोग सब्जियों के दाम सुनकर परेशान हैं। 10 से 20 रुपए किलो बिकने वाली सब्जियां भी अब 40 से 50 रुपए किलो तक बिक रही है। लोगों का कहना है कि महंगाई इस कदर बढ़ती जा रही है कि उनका अब घर चलाना भी मुश्किल हो रखा है।
देखिए, हर चीज़ के प्राइसेस बढ़ रहे हैं, जैसे फ्यूल बढ़ेगा, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बढ़ेगी, उसकी वजह से सब्ज़ी का प्राइस भी हाई हो रहा है। तो नींबू अभी जैसे पता किया 320 रुपये किलो है।
कहना क्या चाहेंगे जी, यही कह रहे हैं कि भाई कम से कम रेट हो, है ना जी, कम से कम रेट हो हर चीज़ का, ताकि हम लोग अपना घर चला सकें, अपना गुजारा कर सकें।
सर सरकार क्या करेगी? सरकार सब्जियां कोई देगी? सरकार तो कंट्रोल कर सकती है, वो करे तो करे, नहीं तो करे ना मत करे। सब्जियां तो नहीं बोएगी ना सरकार।
महंगाई चरम सीमा पर है। नींबू तो 450 रुपये का 400 रुपये बिक रहा है। कोई भी चीज़ ले लो वही डबल है, रोजाना डबल होती जा रही है।
दरअसल विटामिन सी की प्रचुर मात्रा से भरपूर नींबू की मांग गर्मियों के दिनों में ज्यादा बढ़ जाती है, लेकिन गर्मी का मौसम शुरू होते ही नींबू के दामों में हुई बेतहाशा बढ़ोतरी ने देश भर में हंगामा मचा दिया है। कोरोना काल में नींबू की डिमांड अधिक होने के बाद भी रेट ज्यादा नहीं बढ़े, लेकिन इस बार महंगाई की मार जबरदस्त पड़ी है। Punjab Kesari टीवी के लिए चंडीगढ़ से भगवत सिंह की रिपोर्ट।
मेंटल हेल्थ एक बहुत बड़ा विषय है, क्योंकि आज की जीवन शैली में 10% लोग मेंटल हेल्थ के शिकार हैं। जी हां, ये स्टडी पीजीआई ने की थी वर्ष 2016 और 17 में, जिसमें 10.6% लोग किसी न किसी मेंटल हेल्थ बीमारी की चपेट में थे। हालांकि इसके बाद लॉकडाउन हो गया, जिसके चलते ताजा सर्वे नहीं हो पाया है, लेकिन एक आंकड़े के अनुसार 1.4 बिलियन आबादी मेंटल हेल्थ की शिकार है। ये कहना है पीजीआई के मनोचिकित्सा विभाग के प्रमुख देवाशीष बासु का। उन्होंने कहा कि 70 से 90% लोगों को मेंटल हेल्थ का इलाज तक नहीं मिल पाता। कारण है जागरूकता में कमी। क्या कहा डॉक्टर बासु ने, आइए सुनते।
वर्ल्ड साइकियाट्रिक एसोसिएशन जो एक विश्व मानसिक चिकित्सा की संस्था है जो पूरी दुनिया में फैली हुई है 121 देशों में और जिनके 2.5 लाख से ऊपर जिनके मेंबर्स हैं, यानी कि जो सबसे बड़ा संस्था है पूरी विश्व में, पूरी दुनिया में, उन्होंने पीजीआई के साइकियाट्री डिपार्टमेंट को ये मान्यता दी है, ये अप्रूवल दिए हैं to become a collaborating centre. इनको कहते हैं WPA, World Psychiatric Association collaborating centre. और हमारा काम होगा उनके साथ मिलके, यानी कि दुनिया के सारे मानसिक संस्था के मिलके पब्लिक मेंटल हेल्थ के एरिया में काम करना। या भारत में जो 2016-17 में जो पूरे भारत में जो समीक्षा जो हुई थी, उसके अनुसार भारत के कम से कम 10%, 10%, 10.6% जो पॉपुलेशन है उनमें कुछ ना कुछ मानसिक बीमारी पाई जाती है। और अगर आप इस फिगर को, जो भारत की टोटल जनसंख्या है जो कि 1.4 बिलियन है, जो कि बहुत बड़ी रकम है, जो आपको पता ही है चाइना के बाद भारत जो है उनकी जनसंख्या सबसे ज़्यादा है पूरी दुनिया में, तो फिर ये नंबर बहुत ज़्यादा फैल जाते हैं और इतना ज़्यादा हमारे पास साधन नहीं है उनका चिकित्सा करने का। तो इसमें जिनकी चिकित्सा की ज़रूरत है और जो चिकित्सा के साधन हैं, दोनों के बीच में एक फासला आ जाता है जिसको कहते हैं ट्रीटमेंट गैप। और ये ट्रीटमेंट गैप 70 से 90% का ट्रीटमेंट गैप बन जाता है। और ये पब्लिक मेंटल हेल्थ का एक फोकस होता है कि भाई हम इस ट्रीटमेंट गैप को कम करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को इलाज मिले और शुरू से मानसिक स्वास्थ्य, मानसिक बीमारी जो है वो हो ही ना। ये भी एक अवेयरनेस की बात है जिसको डिटेक्शन या अवेयरनेस कहते हैं। असल में ये भी पब्लिक हेल्थ, मेंटल हेल्थ का ही एक हिस्सा बन जाता है, क्योंकि हम आम पब्लिक में, आम जनता में, पॉपुलेशन में इसके बारे में जागरूकता यानी कि अवेयरनेस फैलाने की कोशिश करेंगे। सिम्टम्स बहुत सारे हैं कि जो नॉर्मली जो बच्चा समझ लो कि अगर बच्चा से शुरू करें, जो बच्चा पहले खेलता धूलता था, दौड़ता कूदता, खेलना सबके साथ, शरारत करना, जो करना, जो बच्चे जो करते हैं, वो उनके बिहेवियर में अगर फ़र्क आना शुरू हो जाता है, चुप हो जाता है या ज़्यादा गुस्सा करने लग जाता है या ज़्यादा टाइम कहीं और स्पेंड करने लग जाते हैं, पढ़ाई लिखाई में ध्यान नहीं दे रहा है, जो खेल खिलौने में जो मन था वो नहीं कर रहा है, यानी कि उसके बिहेवियर, मूड और थिंकिंग में फ़र्क नज़र आ रहा है, तो ये एक मानसिक बीमारी की शुरुआत हो सकती है। ज़रूरी नहीं है कि होना है, लेकिन हो सकती है। ये बच्चों में है, बड़ों में भी ऐसी हैं, जो बुज़ुर्ग हैं उनमें भी है, एल्डरली में भी हैं। तो इस तरह की जो चीज़ें हैं ये आम तौर पे कई बार हम लोग समझते नहीं हैं, इसीलिए पब्लिक हेल्थ की ज़रूरत है, इसके बारे में सचेतनता और जागरूकता बढ़ाएं।
पिछले 2 वर्षों से गौड़िया मठ सेक्टर 20 का विशाल भगवान श्री कृष्ण रथ यात्रा का आयोजन नहीं हो सका था, लेकिन इस साल रथ यात्रा पूरे शहर में हुई, जिससे कृष्ण भक्तों में खुशी की लहर दौड़ गई। इस रथ यात्रा में सैकड़ों की संख्या में लोग शामिल हुए, झांकियां निकाली गई और पूरे शहर में भगवान श्री कृष्ण ने झांकी निकालकर अपना आशीर्वाद दिया। लोगों का कहना था कि बेशक कोरोना काल में भगवान कृष्ण लोगों को आशीर्वाद देने मंदिर से बाहर नहीं निकल पाए, लेकिन उनका आशीर्वाद हमेशा उनके श्रद्धालुओं पर रहता है और रहेगा भी।
नमस्कार। बहुत ही हर्षोल्लास के साथ आज रथ यात्रा निकल रहा है, नगर भ्रमण के लिए हमारे ठाकुर जी जा रहे हैं। 2 साल से कोरोना के कारण हमारे नगर भ्रमण के लिए ठाकुर जी नहीं निकले और बहुत ही इस बार तो खुशी इतनी है कि कहाँ बहुत दूर दूर से लोग यहाँ पर आए हुए हैं। कोई जालंधर से, बठिंडा से, दिल्ली से, बॉम्बे से, हर जगह से भक्त लोग जो यहाँ मठ से जुड़े वो आए हुए इस नगर संकीर्तन में रथ यात्रा में शामिल होने के लिए।
52वां वार्षिक धर्म सम्मेलन भक्तों के लिए बड़ा खुशी, उल्लास और उमंग लेकर आया। पिछले 2 वर्षों से कोविड-19 के कारण भक्त बहुत मायूस से, दुखी थे और बिल्कुल घर में बैठने के लिए मजबूर हो गए थे। आज भक्त पूरे चहल पहल के साथ, खुशी के साथ नए कपड़े पहनकर और बिल्कुल सजावट के साथ वो आए हैं।
सेक्टर 63 के बीएमडी स्कूल में श्रीमद् भागवत कथा सप्ताह की शुरुआत हो चुकी है। इसकी शुरुआत से पहले यहाँ कलश यात्रा भी निकाली गई, जो कि सेक्टर 50 के बीएसएनएल कॉलोनी के मध्य से शुरू हुई। इस अवसर पर क्षेत्र के पार्षद राजेंद्र शर्मा भी मौजूद रहे, जिन्होंने खुद इस कलश यात्रा में शामिल होकर लोगों का हौसला बढ़ाया। कलश यात्रा सेक्टर 63 पर जाकर संपन्न हुई, जहां भागवत स्थल पर वृंदावन से आए कथावाचक वीरेंद्र भाई कौशिक ने भागवत कथा का गुणगान शुरू किया। यह गुणगान 17 अप्रैल तक चलेगा और इस दौरान भगवान श्री कृष्ण के विवाह संबंधी और अन्य कथाओं पर चर्चा की जाएगी और कथावाचक यहाँ भजन भी गाएंगे। आपको बता दें कि भंडारे का आयोजन भी यहाँ हर दिन होगा। और अब अंत में मौसम की जानकारी। TRI CITY में सोमवार को अधिकतम तापमान 40.1 डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम तापमान 21.1 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। मौसम में नमी की मात्रा 45% रही। आने वाले 24 घंटों में अनुमान है कि धूप और तेज होगी, आसमान साफ रहेंगे, हवाओं चलने की कोई उम्मीद नहीं है, जिसके चलते तापमान में कुछ और वृद्धि होना तय है। TRI CITY अपडेट में अब तक के लिए बस इतना ही। देश और विदेश की हर खबर और जानकारी के लिए आप बने रहे Punjab Kesari टीवी के साथ। हम फिर हाजिर होंगे TRI CITY अपडेट लेकर। तब तक के लिए रमेश हांडा को पूरी टीम के साथ दीजिए इजाजत। नमस्कार।